यहां पर उत्रखंड से एक्स्क्लोसिव और बड़ी खबर आपको पता रहे हैं जहां पर उत्रखंड के सीने को चीरने में खर्णन माफिया पूर तरीके से जोटे हुए हैं रोड़की और डोई वाला से एक्स्क्लोसिव तस्वीर और एक्स्क्लोसिव खबर अब हम आपको बताने जा रहे हैं डोई वाला में अवैद घरन की कवरेज करने गई महिला पत्रकार पर खनन माफियाओं ने हमला कर दिया वहीं अगर रोड़की शेत्र की बात की जाए तो यहां पर भी खनन माफिया पूरे तरीके से सरकार और प्रशाशन को चुनाती देते हुए नजरा रहे हैं अवैद खनन को बड़े स्तर पर अंजाम दिया जा रहा है इसके अलावा करोड रुपय का जो चूना है वो राज्य सरकार को लगाय जा रहा है गाउं के बीस से ही जो खनन के डंपर है उन्हें निकाला जा रहा है जिसकी वज़े से गाउं के लोगों को भी खत्रा लगातार बना हुआ है तो यह एक्स्क्रूसिफ तस्वीरे जो आप इस वक्त देख रहे हैं यह रुड़की की तस्वीरे हैं इसके अलावा जो अब हम आपको और तस्वी सारी पर ग्रामीड क्या कह रहे हैं यह भी सुना बेहस्थ जरूरी है जो है घर बिल्कुल रोड से मिलता है हमारे चोटे चोटे बच्चे हैं वे कभी कभी 10-20 मिनट के बाद बहार आते हैं अगर कोई दंपर की चपेट में आ जाए इसका जिम्मेदार कौन होगा सर और यह जो ना करीबन सारी रात जो है ना आट बजे से लेके सुबह सारी रा जो है एक मिनट के लिए भी बाद नहीं होते हैं यह चाहते हैं जाए जहां जो है उन्हों और तोड के ये तीन रास्ते नंजण से थिनों में से एक आज हमारे इस खाषप्रोग्राम में हम बात करने जा रहे हैं वो है टोई वाला की जहाँ पर एक अवैज खनन करने वाले माफिया के खिलाब को जब एन भरत की पत्रकार जोती यादा वो मौके पर कवरेज करने के लिए पहुंची तो उन पर हमला किया गया और आप जो दूसरी तस्वीर में आपको दिखा रहा हूँ यह रोड़की की है रोड़की में भी लगतार खनन माफिया बेखौफ होकर खनन कर रहे हैं और यहाँ पर दिन में भी खनन हो रहा है रात में भी खनन हो रहा है और जानकारी तो यहां तक मिल रही है कि खनन माफिय को अभी तक DM कारेले से पूरी इजाज़त नहीं मिल पाई है लेकिन उसके बाब जो थे जो पहाड़ है और पहाडों की छाती है उसको चीरने का सिलसला बहुत तेजी से चल रहा है और इसी पूरी ख़बर पर बात करेंगे हमारे साथ हमारे दोस समवाजाता रोड़की से सलम सलमान मलक आपके पास था हूआ है सलमान हमदेख रहे हैं उसस्वीरों को करीब से कि चाती को काम किया जा रहा है आप वो सवाल यह है कि कि सिल्ट नकुल आपको बतादू कि पूरी तरीके से जेग रूकी छेत्र है वह खरन्माफिया के मकड जाल में इस वक्त देखा जासक हैं तो जो फचाषसनिक बीचारी है अगर इस्थानि लोग उनको शिकाय़ँ भी करते हैं तो कैए ने कहीं पशासन के लोग पहले वही स्काय़ में आकर मोत की आगोस में सोच्छ चुके हैं लेकिन इसकी सिकायत लगातार आला अधिकारी तक के भी की जा रहे लेकिन बावजूद इसके परसास निक अधिकारी और पुलिस अधिकारी इस और ध्यान देने को तयार नहीं है हाला कि मैं बात करूं इस वक्त रुड़की के जो है जिसका जिक्राप इस वक्त कर रहे हैं बेड़ पूर काउं की बात कर रहा हूं जहां पर ग्षामिनलों की मानेत उनका कहना है कि 2000 घर्मीटर की यहां पर पर कई नक्हांगी को खत्रा बना हूआ है कि कहीं कोई हाथसा ना हो जाए लेकिन परसास निक अधिकारीों को इसकी जो है अप्लिकेशन भी दी है लेकिन अधिकारी इस और ध्यान देरे को तयार नहीं है हाला कि एक बात और मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये भी बताया गया है कि शूतरक उनिसार की एक ही जेसीवी की परमिशन की गई है लेकिन वहाँ पर दो दो जेसी भी लगाई गई है हाला कि शूरत ढ़ने के बाद खरंगा कारी ये पूरी तरीके से बंद कर दिया जाता है लेकिन पूरी जरात यहां पर जो है करनका कारो काला कारोबार लगातार जारी है और परसासल और पुलिस पुरी तरीके से बेखबर बना हुआ है तरीके से ग्रामीनों ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है से पूरे मामले को लेकर आप लोगों को वह अब दिखाना बेहत करेंगे डोई वाला जहां से हमारी समधाता जोदी आता वामरता जोड़ी होई है यह क्या जा रहा कि यहां जो रोड के डली ही आर्शी रोड है इनके मारे जो गरीब लोग इनके घर रोड पो लगे में हैं और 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 बी रास्ते वहां को यह निकालने रहे उसी रोड को वो रोड सारी तूट गी उनके बच्चे बाहर आरे और उनके बच्चे बाहर आने से उनों खत्रा उनके बच्चे छोटे-चोटे बच्चे भाग को बाहर निकलो घर तो कद लग रोकोगी महा कब लग रोकोगी अनके बाप कब घर थोड़ा ही बैच्थेंगों रोकने लिए और रस्ते वहां को निकननी रहे, परमिसन इनको आट सो पाँच तक की पूरी पूरी राथ डंबर चला रहे, तो यह नाजाज कर रहे है, यह मारे लोग परेसान हो, कोई सुनने को तैयार ने है इनकी, रोड का नास हो गया, सारी रोड टूट गी, इसलिए अभी अभी हम ना एस्दिम साहिब आगे, यहां भी सोच रहे जाने के लिए, लेकिन हम इसलिए नीगए के जिप डिम साहब के यहां तैहरीद गई, वहां से पुछ नहीं आज तो फिर एस्दिम साहब के यहां भी नीगए जोती आप बताईए किस तरीके के हालात वहां पर बने हुए हैं किस तरीके से खनननमाफिया वहां पर चुनोती देते हुए नजरा रहे हैं आपके उपर खनन माप्याओं ने हमला भी किया और उसके बाद अब इससे पूरे मामले में प्रशाशन और पुलिस का क्या रविया है जोती यहाँ पे पुलिस प्रशाशन का ये रविया है कि वो हमारी बात को इशू ले ही नहीं रहे हैं एक्चल में उन लोगों को हमारी बात इतने हलके में क्योंकि सब मिले हुए हैं यहाँ पे दिन में नहीं रात शाम होते ही आठ बजे से खनन का काम चालो हो जाता है यह धर्मो चौक के पास गोगमाडी गाओं है वहाँ पर हम लोगों को इस्थाने लोगों की खबरे आ रही थी वो परिशान थे उन्होंने आगे भी प्रशाशन में शिकायती करी बर प्रशाशन ने आख बंद कर रखी है उन्होंने आगे कोई कारवाई नहीं करी तो हमको मौके पर जाना पड़ा आर्थी वर्मागी हमारे साथ थी और हम दोनों वहाँ गए तो देखा कि काफी काफी मात्रा में वहां पर आर्वीम निकाला जा रहा था काफी डंफर थे और जेसी पी थी लोडिंग गारियो में आर्वीम काफी मात्रा में निकाला जा रहा था और किया आपको रात में खननमाप्याओं के इस तल पर पहुच गई आपने उनको एक्सपोज करने की कोशिश की आपको खत्रा भी बताय जा रहा है किस तरीके के हालातों को आप इस वक्त अपने आसपास देख रही है कौन सा अधिकारी है कौन-कौन से अधिकारी के पास आप अ गयते है अपने डोईः वाला में हमारे हैां नेगी नेगी सर कोटवाल सर हैं नेगी सर्ट उनके पास गयते बट उन्हें को आप देीं डिख सोचे इस यह एक देखिए यह उन्होंने हमें रिसीव दिए क्यूदारी कियूंकि बहुजर्व आमना कर दोंकर नहीं सीविंग तक नहीं मिली हमें मजबूरन होके अपने अपनी बात दहरा दून में रखनी पड़ी सर को हम यहां पर आज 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 खुद मैं यहां पर मिली हूं अपने प्रकाश चंद्र क्राइम सर से उन लोगों ने डोए वाला में प्रेशर किया तब जागे उन्होंने बोला है आज वाशन दिया है कि आज आपकी शिकायत दर्ज की जाएगी आपकी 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 जाएगी बिल्कुल जोती अहां बिल्कुल मैं समझ गया हूं यह जो चीजें जो कागजात पहले कर दी थी लेकिन जब मौके पहुंच कर वहां की कवरिज करने की कोशिश की तो किस तरीके के हालात सामने आए वो हम देख रहे हैं लेकिन palms यहां पर सवाल यह उत्ता है कि जो दोई वाला जहां पर जोती रहती है वहां पर इंकी शिकायत दर्ज की गई और अपने शिकायत लेकर SSP के पास देहरादून पहुंचना पढ़ा राजधानी पहुंचना पढ़ा तो क्या इसी तरीके से काम कर रहा है हमारा सिस्टम हमारे प्रदेश में उत्रा खड़ा है बिल्कुल अपको बता दू कि कही ना कही जो खनन माफिया है उनके जो संपर्क में है जो छेतरी थाना है छेतरी पुलिस परसासन है वो अपने संपर्क में लेकर उनके काम करते हैं तो कही ना कही जिस तरीके से पत्रकार पर हमला हो रहा है और पत्रकार इस थानी परसासन तो यहां पर किया जा रहा है लेकिन फूरी तरीके से बेखस पर बनाुए मुर्यार क्सिर इसकों में और मोस्थश की जारी है की यह तो भी अधार के पुरी तरीके से कहा जाकता है जो पुलिस परसासन है उनका धीला यहाँ पर रवया देखा जाकता है और कहिना कहीं पुलिस परसासन को सबजना चाहिए कि जो वहाँ पर जिस तरीके से विद्खरनल किया जा रहा है पत्रकारों पर हमला किया जा रहा है तो उन पर कारवाई ह पुरी तरीके से बॉल बाला है गाउं के बीच वीच से नदियों का जो है बालू लेकर वो ट्रेक्टरों से निकलते हैं तो गरामिनों की कई बार इस तरीके से चपेट में आने से मौत भी हो चुकिए है है लेकिन मौके पर जब गरामिन हंगामा करते हैं तो उससे में पर्सासन मौके पर पहुंचता है और आजवसन देता हैं और तमाम लोगों को कोशिश कर रहे होते हैं जब यह खननन माफिया घ्रामेड़ों को धंकी दे रहे होते हैं तब ना तो प्रशाशन को कुछ समझाथा है ना सरकार को कुछ दिखाई देता है और पुलिस भी आख मून कर पैठी रहती है जिस तरीके से आपने जिक्र किया कि पता सब कुछ होता है लेकिन उसके बाब यूप यह नहीं करते तो क्या यह मान लिया जाए कि उत्राखन के परशाशन को फुलिस के अधिकारी पूरा तरीके से जो देव भूमी का है वो सीना चीरने में पूरा तरीके से शामिल हो गए है और एक हिस्टा उन अधिकारियों के पास भी पहुंच रहा है और अधिकारियों के जर्ये सरकार के पास भी जा रहा है सलमार बिल्कुल कहिना करी इससे इंकार नहीं क्या जाज़कता है क्योंकि जो परसासनी कधिकारी है उनको लगातार जो है इसकी शिकायत की जाती है परोटी लगाई गई हैं तो जिस तरीके से पुलिस परसाषन को कि जेवे गरम करके ये अपना काले कारूबार को अंजान देते हैं तो कहिना कहीं जो सफेध पॉस नेता है उनकी शहपर ही पुलिस के दबाओ बना कर ये कार्ड है तो कहिना की पुलिस में पहुते पाती है तो बिगड़ते हैं लेकिन सवाल ये है कि आखिर ये सब कुछ कब तक चलता रहेगा दोनों उन्हें अपनी प्रतिक्रिया थी सल्मान आपने भी बताया कि किस तरीके से डोई वाला में भी वहां के अधिकारी सुनने को त्यार नहीं है डोई वाले के सब्सक्राइब करने के लिए अगले एपिसोड में दोबार आप से बात की जाएगे इंधान माफ्याओं को लेकर जन्ता की समस्चाओं को लेकर जोती आप बताएए अब क्या चोल रहा है अब क्या सिट्वेशन बढ़ी होगी इस पूरे मामले में प्रशाशन हमारी कोई मदद नहीं कर रहा है हम लोगों ने जिस गाड़ी का नंबर दिया था सफेद रंकी स्कॉर्पियो यूके जीरो से जन्ता की समस्चाओं को लेकर कोई कारेवाई नहीं किये जहां तक हमारे उपर से दवाब आ रहे हैं के आप केस को वापस ले लीजिए या सैटेलमेंट कर लीजिए इस तरह के हमारे आगे इन्होंने रखे हैं आगे मुद्दे बढ़ाये हैं के भई आप पीछे हड़ जाईए हमको उपर से प्रेशर आ रहा है हमारा आप देख लिजिए ना यहीं कि जब हमारा इन लोगों ने पुलिस प्रशाशन ने हम लोगों की आफायर तक दर्ज नह जो तमाम अधिकारी हैं उत्राखंड के सरकार के तमाम नेता हैं वो इस वक्त सुन रहे होंगे और आइन भारत के जरिये मैं भी इन अधिकारीों को इन नेताओं को और इन भूमाप्याओं को यह समझा देना चाहता हूं कि किसी भी तरीके से अगर कलम को दबाने की की जाएगी तो हम हर बार पलटवार करेंगे और पलटवार हम ऐसा करेंगे कि वो पलटवार फिर आप लोग जेल लायक नहीं रहेंगे विलहाल इसे पूरे मामले में यह उमीड की जाती है कि महिला पत्रकार जोती यादव के लिए प्रशाशन और पोलिस आगे आए और इ जरूर ध्याद रखना है कि अगर वो कार आपको कहीं दिखाई देती है तो उसका वीडियो तुरंत बनाईए रुपियो मत उसका पीछा करिए बिल्कुल उसका पीछा करिए और यह चेजागनी मैन भरत के जरिए उन माफियाओं को अधिकारियों को दे देना चाहता हूं अब उत्राखंड में इन खनन माफियाओं को मैं बता देना चाहता हूं कि आप खनन कर रहे हो, सरकार ने जितने इजाज़त दी है उत्ता खनन करो, कानून को अपने हाथ में मत लो, परचाशने का जिकारियों पर हमला मत करो, और पत्रकारों की जुबान को दबाने की मत करो, वरना शायद आप लोग अपने ये काम करने लायग भी नहीं रह पाओगे, विलाल मेर साथ तहीं लेकिन आप देखते रहे हैं आन भारा, जाए हैं